जो राहूल गांधी जी के खिलाब जो पट्टना में सिभील कोट में जो मान हनी का मुकदमा चल रहा है उस सुसील मोधी जी के तरफ से जो दायर किया गया था तो उसमें कल यानि 25 तारिक को पट्ना के कोट ने स्टी राहूल गांधी जी को बुलाया था और उनके वकील ने ये कहा था कि उनको 25 सारी कोफसित कराएंगे हम लेकिन उसके बाद उन्होंने एक पेटिशन फाइल किया हाई कोट में कि अब एक नया फैसला चुकी सुरत कोट का आ गया है जिसमें कि राहूल गांधी जी को उसी अपराद के लिए सजा हो गई है यानि कि मान हानी के लिए यही उनके खिलाफ एक गुजरात के एमेले ने जो वहां मुकदमा दायर किया था गुजरात में सुरत में उस केस में उनको बजाबता ट्रायल करके और उनको सजा दे दी गई है तो जब उनको उसी अपराद के लिए एक जगा सजा दी गई है तो यहां पर पटना के कोट म उनके उपर ट्रायल नहीं चलना चाहिए और इसलिए हम लोग आये हैं यहां कि उसको स्थागित किया जाए अभी तो उस पर आज सुनवाई हुई कोट के द्वारा और कोट में मुझे समय दिया है कि आप इसका जवाब दें जो आज इनोंने बहस रखी है अपनी क्योंकि एक कोट से उन फर मुकद्मा चल करके उनको सजा हो गई है तो संभिधान के प्रावधान और क्रिम्नल कोट के प्रावधान के तहट क्या उन पर दुबारा उसी अपराद के लिए ट्रैल चल सकता है या उनको सजा सकती है तो इस पर मैंने कोट से वक्त लिया है कि Präsident को इसका के लिए रोक लगा दिए कि जब तक अगली सुनवाई यहां नहीं होती है तब तक कोई कारवाई नहीं हो